ततकाल न्यूज लाइफ के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन प्रिस कीजिए नमस्कार मैं हुस्वनिका और आप देख रहे हो ततकाल न्यूज लाइफ URDCP लोहित मतानी मानते हैं कि किसी भी IAS या IPS अधिकारी के उनके प्रमूग बोन यानि कि अपने कर्तवी के प्रती उनकी कडिम प्रततता और अखंडता है उन्होंने अब तब के अपने विविद अनुभवों को साजा करते हुए 2020 की UPSC परिक्षा में उत्तिर्न हुए सभी निवोदित IPS और IAS को सला देते हुए कहा मैं हाल ही में UPSC 20 के नवोदित सभी टॉपर्स और भविश्य के उमिदवारों के सपने अपने प्रशाश्निय करियर में इन मुल्यों के सभी समझो था न करने का आगरह करना चाहुँगा प्रशाश्निक अधिकारी को विभिन्य सरकारी विभागों में सेवा करते हुए हमेशा निपक्ष्य और अपने कर्तवे के प्रती इमानदार बने रहना चाहिए नागपूर टूडे से विशेश बातचीत करते हुए DCP मतानी ने दुनिया की सबसे खटिन परिक्षाव में से एक UPSC को क्रैक करते हुए सल्फ स्टड़ी करंट अफेर के महत्व पर भी विस्तुरूत चर्चा की उन्होंने विशेश तहां महाराश्चा राज्ये के UPSC टॉपर्स को इस बात के लिए बहुत बधाई भी दी जो बच्चे लोग अभी पास हुए हैं खास करके जो महाराश्चा दे पास हुए हैं उन सभी को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ और यह आशा करता हूँ कि आप लोग पूरी integrity और मांदारी के साथ अपना काम करेंगे और यह बोलना चाहता हूँ कि civil services में खास करकी इंडियन administrative service और इंडियन police service में सबसे important आज के time में quality है वो neutrality है तो आपको यही सज़ाद करूँआ कि neutral आप लोग बने रही है अलग-अलग parties की government के अंटर में आप लोग काम करेंगे ऐसा कभी मत कीजेगी किसी पार्टी की government से align होकर उनका फायदा करवाने के लिए या अपने transfer and posting से लिए किसी पार्टी से align हो जाए आगे जाकर आपको यह नुक्सान पहुचाएगा इसलिए neutrality हमेशा maintain रखें और integrity हमेशा maintain रखें सब्सक्राइब करने के लिए और जो लोग फेर हुए उन्होंने और महनत करना चीए उसके लिए क्या होगे सब्सक्राइब महनत तो जो course है वो बहुत बड़ा है और competition बहुत हाई है दसो लाक लोग बैठते हैं और उसमें से 450 लोग select होते हैं तो बहुत हाई competition है जो लोग select नहीं हुए हैं उनको मैं यही बोलना चाहूंगा कि आप लोग पूरी इमानदारी से महनत करें और इमानदारी से महनत करने के बाद ऐसे बहुत ही कम लोग हैं जो इमानदारी से महनत करते हैं और उनका selection नहीं होता है अगर आपकी महनत पूरी इमानदारी से है तो आप दुबारा से attempt देने के बाद और महनत कीजिए और कोशिश कीजिए कि किसी प्रकार का उसमें कोई क आप कमी नहीं छोड़ें तो आपको सेलेक्शन जरूर होगा बस यहीं है कि पूरा कोर्स अच्छे से पढ़ें और अच्छी तरीके से मेहनत करें और समय देकर पढ़ाई करें सर आपने भी एक्जाम दी आप किस्ता कि आपका शेडूल था किस्ता कि आप एक्जाम में पास होगे सर कितनी मेहनत किया सर अपने दिन में अरूंड एवरेज दस घंटे पढ़ना जरूरी है और ऐसा नहीं कि इवल दस घंटे आप कुछ भी पढ़ रहे हैं पूरा कोर्स मजना और उसको कम से कम तीन से चार बार रिवाइस करना बहुत जुरूरी है इसके साथ साथ जो करन्ट अफेर्स है जो लेटेस जो इवेंट्स चलते रहते हैं उनके बारे में जानकारी रखना उनका एनलेसिस करना और उनको ट्रेडिशनल टॉपिक से कनेक्ट करके करती है इन सबको पढ़ना बहुत जरूरी है तो ऐसी चीज़ों को अगर आप पढ़ेंगे उसके असाथ साथ